सबा नेधा आजम खान और उनके बेटे विधायक अब्दूला आजम ने किया मदान वोट डालाबाद में आजम खान मेडिया से मुकातिफ हुए. आजम खान ने कहा सुभा से पूरे जिले के उन लोगों की विथा सुन रहे थे जिन पर पेंट परसाए गए गंडे बरसाए गए जिने गिरफ़तार किया जिने पर पूर्टाइर काटे गए उनकी विथा सुन रहे थे यहां क्योंके जिलादी गारी में और साथ गारी आए उनोंने प्रिमना लगती है पर आईडी इती नमत मचाओ आईडी में रखा किया आईडी प्रोस पहले ही उनकाइस थे कि पुलिस राइंगे गड़ते हैं उन सब की नारे साथ कर दे गए हैं और हिदायत की है पुलिस को कि उसका निशान आना चुके डियम प्रोग तो डियम ने रामपूर वालों को प्रोग करने में प्रोग करने में कोई कसर उठा कर नहीं रखती है यहां अधर लोग निकल कर आएंगे इनने पुलिस चलाने का शुबह उसर मिलेगा वो नहीं हुआ जोहर यंस्टी की दीवारे तोड़ी लोग निचल कर आएंगे पिर गोली चलाने का मौका मिलेगा फिर ग्रामपूर पबलिक इसकूल के चार चार साल के बच्चों के कान पकलकर उनकी कुर्सियों से उठा पर शांगा गया माबाप आएंगे गोली चलाने का मौफ़ा मिलेगा और हैट टेंग का कनेक्शन काड़ा गया लोग निकल कर आएंगे आज भी सुभा से जब चुनाव शुरू हुआ लगभा तीन सो एवियम खराब थी एवियम खराब थी तो इसकी कोशिश होना चाहिए कि वो ठीक है हमने हमारा बहुत लंबा पास्ट है स्यासत का हमने ये देखा है कि हर चुनाव में जिला प्रशासन अगर वहाँ पर कुछ समस्या होती भी है एड्मिस्टिट्यूट तो उने ये सोच कर टालते हैं कि अब इसे चुनाव बात देखेंगे चुनाव शानती से संपन हो जाए लेकिन हमारे प्रशासन ने यहां आकर मिटिंग करके ज़रा दिकारी ने कहा कि योगी जी में भगवान है और मैं उनका भग सूँ और भग भगवान के लिए कुछ भी कर सकता है उनकी रिकारड़ड प्रीचर्स हैं चुनाव के लिए जो रोटसाहित किया जाता है वोटर्स को उसमें उन्होंने खुल कर बीजेपी के लिए वोट बांगा कहा जो व्यक्ति बार बार चुना जा रहा है उसे आप क्यों वोट दे रहे हैं और महीलाओं को संसद में होना चाहिए जादा तो आप महीला को वोट दीजिए ये उनकी हमारे पास सेकॉर्टेज स्पीचर्स हैं जो हमने एलेक्शन केमिशन को भीजी और हमने तो कभी कुछ नहीं कहा अर्मी के कभी कुछ नहीं कहा धर वो किसके इशारे पर काम कर रहे हैं और भाई बेटे जिसकी सरकार है उसकी इशारे पर योगी अलिगनाथ